माँ Ganga के बारे में कुछ भी कहना ऐसा होगा जैसे सूर्य को एक छोटा दिया दिखाना। हम भारतीयों के जीवन में माँ Ganga का बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल है, ये तो आप सब मानेंगे। लेकिन क्या आपको पता है कि गंगा सप्तमी हम क्यों मनाते हैं, या ये किस दिन मनाते हैं और इसकी कहानी क्या है, क्यों हम मनाते हैं, इसका इतिहास क्या है? आज इसी बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूं। Ganga जो है वो मेरी माँ है। Ganga पाप हरनी है, हर पाप से निजात दिलाने वाली नदी लोक माता Ganga ही है। आप जानते हैं कि Ganga जी का उद्गम जो है उत्तराखंड से होता है और उत्तराखंड में ही हरिद्वार में Ganga की रोज पूजा होती है। और भी काफ़ी सारी जगह है जहाँ पर Ganga नदी देखने को मिल सकती है, जैसे कि इलाहाबाद, बनारस और बहुत सारी जगह हैं जहाँ पर आपको, जैसे ऋषिकेश है उत्तराखंड में, और पूरे उत्तराखंड में तो Ganga नदी अपनी छाप छोड़ती ही है। लेकिन मैं आपको कहानी बताऊं फ्रेंड्स कि गंगा सप्तमी आखिर क्यों मनाई जाती है, इसका इतिहास क्या है। एक्चुअली कहानी थोड़ी जटिल है और मैं आपको saralbhasha में समझाने की कोशिश करता हूँ। हमारे ग्रंथों में क्या लिखा हुआ है saralbhasha में, इसलिए क्योंकि हमारे चैनल का नाम भी saralbhasha है। मेरा नाम अतुल है फ्रेंड्स। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए कहानी पर लौटते हैं। देखिए, एक महर्षि हुआ करते थे पुराने ज़माने में, ऐसा ग्रंथों में लिखा हुआ है। उनका नाम था जहानु, जहानु महर्षि। बहुत ही पहुंचे हुए संत थे। वो कठोर तप कर रहे थे। तब क्या हुआ मित्रों कि Ganga नदी बहती थी उनके पास से ही, और जब वो बह रही थी तो कल कल की आवाज़ आ रही थी। नदी जब भी बहती है तो आवाज़ तो आनी है। तो महर्षि जहानु ने Ganga नदी को बार-बार समझाया, लगातार बार-बार उनको समझाया कि ये आवाज़ Ganga नदी ना करे। पर क्योंकि महर्षि जहानु जो है वो उत्तराखंड के पहाड़ों में, हिमालय में तप कर रहे थे और Ganga नदी तब बहुत छोटी बालिका थी, उनका जस्ट उद्गम हुआ था, ठीक से प्राकट्य भी नहीं हुआ था।
और वो उन्होंने बात नहीं मानी महर्षि की, महर्षि जाह्नु की, और वो कलकल का साउंड करते ही रही। महर्षि जाह्नु को बहुत गुस्सा आ गया और अगर ग्रंथों की माने तो वो पूरी Ganga जी को पी गए थे। तब देवताओं ने, साधु संतों ने महर्षि जाह्नु को समझाया कि Ganga का बहुत ही महत्व है पूरे विश्व के लिए, ये तो पाप हरनी है, इसके बिना दुनिया का उद्धार होगा ही नहीं। बहुत समझाने के बाद वो महर्षि ने माना और उनके दाएं कान से फिर Ganga बाहर आई। इसलिए गंगा सप्तमी को Ganga जी के प्राकट्य दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि शुक्रदेव ने क्या कहा था राजा परीक्षित से, ये भी ग्रंथों में लिखा हुआ है। शुक्रदेव ने यह कहा कि जो राजा सगर थे उनके पुत्रों से जघन्य अपराध हो गया था, इसलिए उनका विनाश हो गया था। उनकी जो शरीर की राख थी वो पड़ी हुई थी। तब शुक्रदेव ने कहा था कि अगर इसमें तुम Ganga जल, इसमें जब Ganga जल मिलाया गया था तो वो सगर के जो पुत्र थे उनको भी मोक्ष मिल गया था। तो जिनको, जिनसे जघन्य अपराध हो गया था उनकी शरीर की राख में जब Ganga जल की कुछ बूंदें मिलाई गई तो उन्हें मोक्ष मिल गया था। तो आप समझ सकते हैं कि Ganga जल का कितना इम्पोर्टेंस है। लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि Ganga नदी को हमें टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। जिस तरीके से हम Ganga नदी को प्रदूषित कर रहे हैं, फिर जिस तरीके का पाप कर रहे हैं हम, बार-बार लगातार कर रहे हैं, इससे Ganga नदी हमें कभी क्षमा नहीं करेगी। हमें नदी को प्रदूषित करने से तौबा करना चाहिए। तौबा करना चाहिए मतलब आगे हमें कभी प्रदूषित नहीं करना चाहिए। अगर गंगा सप्तमी के दिन आप Ganga नदी के पास जा रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन पूजा भी करें, पुष्प अर्पित करें Ganga जी को, लेकिन प्लास्टिक अर्पित ना करें, माचिस की डिब्बियाँ अर्पित ना करें, और जो भी कुछ प्लास्टिक का सामान है, कॉइन्स यानी पैसा अर्पित ना करें। इससे नदी प्रदूषित होती है। ये तो अलग बात है जो आपको समझनी है, लेकिन Ganga जी में अगर आप डुबकी लगाएंगे गंगा सप्तमी के रोज, तो आपको क्या-क्या फ़ायदे हो सकते हैं मैं आपको बताता हूँ। अगर आपने झूठ बोला है अगर आपने झूठ बोला है लोगों से, आपके मित्रों से, आपके भाई बहनों से, आपकी सखा से, आपके माता पिता से, आपकी पत्नी से, आपके पति से, आपकी प्रेमिका से, आपके प्रेमी से आपने झूठ बोला है, लेकिन सच्चे मन से अगर आप पश्चाताप करते हैं, पश्चाताप करते हैं, तौबा कर लेते हैं कि आगे से मैं झूठ नहीं बोलूँगा, तो फिर Ganga नदी, Ganga मैया आपको माफ़ कर देती है। ग्यारह डुबकी आपको लगाना है Ganga नदी में और फिर आप देखेंगे कि आपको इस पाप से मुक्ति मिल जाएगी। अगर आपने जीवन में कभी त्रिया चरित्र रखा है, समझो कि किसी पर नारी की तरफ या कोई दूसरा पुरुष आपके पति को छोड़कर आप आकर्षित हुए हैं, या कोई भी ऐसा कार्य आपसे हो गया है त्रिया चरित्र के कारण जिसके कारण आप शर्मिंदा हैं, तो जीवन भर आपको पछतावा करने की ज़रूरत नहीं है। आपको गंगा सप्तमी के दिन Ganga जी में डुबकी लगाना है, लेकिन ये याद रखना है कि आप रिग्रेट कर रहे हैं, आप तौबा कर रहे हैं। उस दिन आपके मन में पछतावा है। ऐसा ना हो कि आप डुबकी तो लगा रहे हैं और डुबकी लगाते समय आपका ध्यान महिला घाट पर है। ऐसा करोगे तो Ganga जी क्या कोई भगवान आपको माफ़ नहीं कर पाएगा। तो ये भी एक और बात है कि अगर त्रिया चरित्र आपसे हो गया है या त्रिया चरित्र का पालन आप करते आ रहे हैं, जो आजकल बहुत कॉमन है, और आपको पछतावा हो रहा है तभी जाओ, नहीं तो फिर Ganga जी में डुबकी लगाने का मतलब ही नहीं है। अगर आप Ganga जी में डुबकी लगा लगा के निकले और फिर आप झूठ फैला रहे हो, आप झूठ बोल रहे हो, त्रिया चरित्र रख रहे हो, माँ बाप का सम्मान नहीं कर रहे हो, एक बुरे इंसान बन गए बने रह रहे हो, झूठ और अधर्म पे चल रहे हो, तो फिर डुबकी लगाने का कोई मतलब ही नहीं है, कोई औचित्य नहीं है। ठीक है, अगर आप ये तो आप मैंने आपको बता दी कि क्या-क्या आपको फल मिल सकते हैं गंगा सप्तमी के दिन डुबकी लगाने से। इस दिन आप व्रत रख सकते हैं। दान पुण्य का बहुत ही महत्व है। आप घी दान कर सकते हैं, ब्राह्मण को भोजन कर सक करवा सकते हैं, जो कुंवारी लड़कियां हैं छोटी उनका उनको भोजन करवा सकते हैं, कपड़ा दान में दे सकते हैं, अनाज दान में दे सकते हैं, ये सब आप कर, कर सकते हैं। लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आपका मन जो है वो शुद्ध हो, होना चाहिए। समझो कि आप बहुत दूर रहते हैं, अभी कोरोना का समय चल रहा है, आप Ganga जी नहीं जा सकते हैं, Ganga माँ आपसे बहुत दूर है, तो क्या करेंगे? तो आप ये करिए कि आपको Ganga स्नान भी करना है। आप जब भी हरिद्वार गए होंगे या कहीं भी गए होंगे, आपके मित्र होंगे या किसी मंदिर में मिल जाएगा, आपको कहना है कि मुझे थोड़ा सा चुल्लू भर ही Ganga जल चाहिए, एक चम्मच जितना। वो आप आपके घर नहीं है तो आप किसी मंदिर में चले जाओ। मैं आपको बता रहा हूँ, किसी भी शिव मंदिर में जाएंगे आप, आपको Ganga जल मिलेगा ही मिलेगा। कोई पंडित से बात करेंगे तो आपको ऐसे ही कुछ चार्ज नहीं लेते हैं, वो ऐसे दे देंगे, एक चुल्लू भर तो चाहिए, थोड़ी कटोरी में ले आओ। उस Ganga जल की बूंदें, एक एक बूंद जिस बाल्टी में आप नहा रहे हो उसमें डाल दो आप, आपके परिवार में जो लोग नहा रहे हैं उनमें डाल दो। अब आपको गंगा सप्तमी का स्नान करना है, सारे आपको पाप से निजात भी चाहिए और आप मानते भी है Ganga माँ को, तो वही भावना मन में लेकर देखिए, जैसा हम सोचते हैं वैसा ही होता है। भगवान दिखते वैसे ही हैं जैसी आपकी भावना होती है। और आज तो ये बात सही हो गई कि मन चंगा तो कसौटी में Ganga. आज ये बात इस डिस्कशन में भली भांति साबित हो गई कि मन चंगा तो कसौटी में Ganga. मन चंगा मतलब आपकी भावना सही है, आप रेस्पेक्ट रखते हैं, आपने सोचा आप करप्शन नहीं करेंगे, त्रियाचरित्र नहीं रखेंगे, कभी भी झूठ आप बोलेंगे नहीं, कोई गलत काम करेंगे नहीं, आपने डिसीजन ले लिया है। अब आप एक बूंद अपनी बाल्टी में डाल दीजिए और परिवार के जितने भी सदस्य हैं अगर उन्होंने भी डिसीजन लिया है, वो भी Ganga जी को मानते हैं, एक एक बूंद डाल दीजिए, आपको वही फल मिलेगा जो कि आप हरिद्वार, काशी, इलाहाबाद यानी प्रयागराज, ऋषिकेश, कहीं भी जाकर उत्तराखंड में अगर आप Ganga स्नान करते हैं, Ganga में डुबकी लगाते हैं, जो फल आपको मिलने वाला है, Ganga का, Ganga नदी का जो एक ड्रॉप अगर आप डाल देंगे, आपको वही फल मिलने वाला है। Ganga जी इतनी पावन नदी है, इतनी पवित्र नदी है। तो गंगा सप्तमी हमको मनाना चाहिए, झूठ नहीं बोलना चाहिए, त्रियाचरित्र नहीं रखना चाहिए, कैरेक्टर बनाना चाहिए और हमारी Ganga मैया, हमारी Ganga नदी को प्रदूषित नहीं करना चाहिए। तो जो भी बातें मैंने आपसे कही अगर अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा, जिससे मेरे सारे आपको वीडियो जल्दी मिल जाएंगे। फिर मिलता हूँ किसी और दिन ऐसी इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर फ्रेंड्स।